हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, इस प्रैक्टिस सेट में मैंने टॉपिक वाइज सभी विषयों का निचोड़ लिया है। अगर आपने UPPET का फॉर्म फिलअप किया है और आपका एग्ज़ाम दो दिन बाद में है तो आप यह वीडियो देख लीजिए। इसमें आपको कम से कम पाँच से दस क्वेश्चन मिलने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा वॉच करें, किस टॉपिक से आपको क्वेश्चन मिल जाए कोई पता नहीं है, तो इसलिए हमने बहुत ही कम समय में इसको पढ़ाया है और बहुत ही निचोड़ जो है आपको दिया है, बहुत सारी किताबों का निचोड़ दिया है। तो बस आप इसको पूरा देखते जाइए। तो चलिए शुरू करते हैं। भारत के राष्ट्रीय प्रतीक लोक नृत्य सबसे पहले मैंने लिए हैं। तो इसमें पहले मैंने बताया राष्ट्रीय चिन्ह क्या है, राष्ट्रीय चिन्ह है। तो राष्ट्रीय चिन्ह क्या है? अशोक की लाट है। क्या? अशोक की लाट है। अशोक स्तंभ के ऊपर का हिस्सा जो होता है वह अशोक की लाट होता है, वह राष्ट्रीय चिन्ह है। यह जो है नेशनल सिंबल है। यह 26 जनवरी 1950 को अपनाया गया था। कब अपनाया गया था? 26 जनवरी 1950 को अपनाया गया था। इसका जो है शेर हाथी अदृश्य है आधार में, घोड़ा और सांड यह जो है दृश्य है आधार में। अब देखते हैं इसके आधार में सत्यमेव जयते लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है इसके आधार में, यानी नीचे सत्यमेव जयते लिखा हुआ है। तो यह जो है मुंडकोपनिषद से लिया गया है। क्या सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? तो मुंडकोपनिषद से लिया गया है। यह जो है देवनागरी लिपि में लिखा गया है। क्या सत्यमेव जयते किस लिपि में लिखा गया है, ऐसा क्वेश्चन पूछा पूछता है अगर आपसे, तो यह देवनागरी लिपि में लिखा गया है। यह भारत का राष्ट्रीय वाक्य है, मतलब जो सत्यमेव जयते है यह भारत का राष्ट्रीय वाक्य है। ठीक, अब है अशोक की लाट में कुल चार जानवर हैं। कितने जानवर हैं? चार जानवर हैं, शेर, हाथी, घोड़ा और सांड। यह भी आपसे क्वेश्चन पूछता है। अगला है तिरंगा। क्या है? तिरंगा। नेशनल फ्लैग में तीन रंग होते हैं। नेशनल फ्लैग में तीन रंग होते हैं। कौन सा रंग होता है? केसरिया। क्या है? केसरिया। केसरिया रंग में ताकत एवं साहस का प्रतीक है। दूसरा रंग कौन सा है? सफेद। इसमें शांति एवं सत्य का प्रतीक है। तीसरा जो है वह हरा है, विकास एवं समृद्धि का प्रतीक। तो क्वेश्चन में आपसे ऐसे भी पूछता है, केसरिया रंग किसका प्रतीक है, सफेद रंग किसका प्रतीक है, हरा रंग किसका प्रतीक है। तो जो U UPSSSC UPPET आने वाला है, इसमें ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं पूछे जाएंगे। इसलिए आप इसको रिवीजन कर लीजिएगा और वीडियो को पूरा वॉच करिए, आपको इससे भी बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन आगे मिलेंगे। तो चलिए देखते हैं बीच में धर्म चक्र है जिसमें क्या है? बीच में धर्म चक्र है जिसमें 24 तीलियां हैं, उनका रंग समुद्री नीला है। 22 जुलाई 1947 को इसे राष्ट्रीय रूप के, राष्ट्रीय ध्वज के रूप में अपनाया गया था। कब अपनाया गया था? 22 जुलाई 1947 को। पिंगली वेंकैया ने राष्ट्रीय ध्वज के रूप में तैयार किया था। तो इसे किसने तैयार किया था? पिंगली वेंकैया ने। यह कहाँ के हैं? तो यह आंध्र प्रदेश के थे, वनस्पति वैज्ञानिक थे। कौन? पिंगली वेंकैया जी। इन्होंने ही मतलब राष्ट्रीय ध्वज को डिजाइन किया था सबसे पहले। 1906 में पहला ध्वज पारसी चौक कोलकाता में फहराया गया। कब? 1906 में। फिर 1907 में मैडम भीका जी कामा ने बर्लिन सम्मेलन में फहराया था। 1917 में होम रूल आंदोलन के दौरान तिलक प्लस बेसेंट द्वारा फैलाया मतलब फहराया गया। राष्ट्रीय ध्वज में पहले धर्मचक्र की जगह चरखा था। 1931 में जिसे अपनाया गया था। पहले क्या था? पहले धर्मचक्र ना होकर के एक चरखा बना होता था, वह जो है 1931 में अपनाया गया था। 22 जुलाई 1947 को चरखे को हटाया गया और धर्मचक्र को अपनाया गया। धर्मचक्र में कितनी तीलियां हैं? तो धर्मचक्र में 24 तीलियां था। इनका अर्थ है जीवन 24 घंटे प्रगतिशील है। तो 24 तीलियों का क्या अर्थ है? जीवन 24 घंटे प्रगतिशील है। रुकने का अर्थ है मृत्यु, मतलब इसको रुकना नहीं है। तिरंगे की चौड़ाई प्लस लंबाई का अनुपात क्या है? तो तिरंगे की चौड़ाई प्लस लंबाई का अनुपात दो अनुपाते तीन है। यह भी आपका क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। तथा लंबाई और चौड़ाई का अनुपात तीन अनुपाते दो हो जाएगा। अब इसमें आपको ध्यान रखना है कि क्वेश्चन में आपसे चौड़ाई प्लस लंबाई पूछ रहा है या फिर लंबाई और चौड़ाई पूछ रहा है, उसी हिसाब से आपको ऑप्शन पर टिक करना होगा। ध्वज संहिता 26 जनवरी 2002 में अपनाया गया था। हुगली कर्नाटक एकमात्र लाइसेंस प्राप्त संस्थान है जहां झंडे बनते हैं। खादी टाट का बना झंडा ही मान्य है। अब आप यह भी सोचते होंगे कि झंडा कहाँ से बन करके आता है, तो हुगली से बन कर आया। हुगली कहाँ है? कर्नाटक में है। तो यह एकमात्र संस्थान है जहाँ झंडे बनते हैं। यहाँ पर किस प्रकार के झंडे बनते हैं? खादी और टाट का बना झंडा ही मान्य है। ध्वजारोहण में तिरंगा नीचे से ऊपर जाता है। क्या जाता है? झंडा, झंडा जो है वह ऊपर से ऊपर जाता है। प्रधानमंत्री ध्वजारोहण करते हैं। प्रधानमंत्री लाल किले पर फहराते हैं। कब फहराते हैं? 15 अगस्त को फहराते हैं।
ध्वज फहराना, इसमें तिरंगा पहले से ऊपर होता है। ध्वज राष्ट्रपति द्वारा राजपथ पर फहराया जाता है 26 जनवरी को। यानी क्वेश्चन ऐसे भी पूछता है कि प्रधानमंत्री कब फहराता है, तो प्रधानमंत्री 15 अगस्त को लाल किले पर फहराते हैं और जो राष्ट्रपति होते हैं वह 26 जनवरी को राजपथ पर फहराते हैं। ध्वज बनाने के 9 मानक हैं। कितने मानक हैं? 9 मानक हैं। अब आइए देखते हैं राष्ट्रगान। तो राष्ट्रगान भारत का कौन सा है? तो jangad man है। इसके रचयिता जो हैं वह रविंद्रनाथ टैगोर हैं, जो कि 1911 ईस्वी में इन्होंने jangad man लिखा था। आर्यन टैगोर मतलब रविंद्रनाथ टैगोर ने बांग्लादेश का राष्ट्रगान भी लिखा है। यानी इन्होंने भारत का राष्ट्रगान jangad man तथा बांग्लादेश का राष्ट्रीय गान भी अमार सोनार बांग्ला में लिखा है। 24 जनवरी 1950 को अपनाया गया। मतलब जो राष्ट्रगान था वह कब अपनाया गया? तो 24 जनवरी 1950 को अपनाया गया। गायन की अवधि यानी इसकी अवधि जो है वह बावन सेकंड की है। बावन सेकंड में आपको गाना रहता है। प्रथम प्लस अंतिम पंक्ति में 20 सेकंड का समय लगना चाहिए। राष्ट्रीय गान में जय शब्द 10 बार आता है। ऐसे क्वेश्चन हमने लिए हैं जो कहीं भी नहीं मिलेंगे। ऐसे ही टॉपिक के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। राष्ट्रीय गान में जय शब्द कितनी बार आया है? तो जय शब्द 10 बार आया है। राष्ट्रीय गान में दो नदियों के नाम हैं। तो आपसे पूछता है राष्ट्रगान में कितनी नदियों के नाम हैं? तो गंगा जमुना यानी दो नदियों के नाम है। राष्ट्रगान 27 दिसंबर 1911 को कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था। कलकत्ता अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो विषधर नारायण कर रहे थे। किसकी अध्यक्षता? कलकत्ता अधिवेशन की अध्यक्षता। राष्ट्रीय गान को सरला देवी चौधरानी ने गाया। राष्ट्रगान मूल रूप से बंगला में लिखा गया है। इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन रविंद्रनाथ टैगोर ने 1919 में किया था, morning song of the India के नाम से। 1912 में तत्वबोधिनी पत्रिका में पहली बार छपा। तो सबसे पहले राष्ट्रगान किस पत्रिका में छपा था? ऐसा क्वेश्चन अगर आपसे पूछता है तो तत्वबोधिनी पत्रिका में पहली बार छपा था। शीर्षक था भारत विधाता। सबसे पुराना राष्ट्रगान ब्रिटेन का है जो गॉड सेव the queen है।
अब आइए देखते हैं राष्ट्रीय गीत। हमारा राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम है। वंदे मातरम के रचयिता जो है वह बंकिम चंद्र चटर्जी जी हैं। उपन्यास जो है आनंद मठ से लिया गया है। एक उपन्यास है जिसका नाम आनंद मठ है, यहीं से है वंदे मातरम गीत लिया गया है, जिसके रचयिता बंकिम चंद्र चटर्जी जी हैं। यह जो है 24 जनवरी 1950 को अपनाया गया था। सबसे पहले अठारह सौ छियानबे में कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया। इसके अध्यक्ष जो है किसके? कलकत्ता अधिवेशन के अध्यक्ष उस समय रहमतुल्लाह स्थायी थे। गायन अवधि जो है इसकी पैंसठ सेकंड है। jangad man की अभी हमने बताया कि बावन सेकंड है। राष्ट्रीय गीत मूल रूप से संस्कृत और बंगला में लिखा गया है। राष्ट्रीय गीत को सबसे पहले रविंद्रनाथ टैगोर ने गाया था। अब आइए देखते हैं राष्ट्रीय पंचांग यानी राष्ट्रीय कैलेंडर। तो कैलेंडर शक संवत पर आधारित है। किस पर? शक संवत पर आधारित है। अठहत्तर एडी कनिष्ठ दास द्वारा। इसमें जो है बारह माह होते हैं। यह शक संवत पर आधारित है। इसमें कितने माह होते हैं? बारह माह होते हैं। तो बारह माह कौन कौन से होते हैं? चैत, वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, श्रवण, भाद्रपद, आश्विन, कार्तिक, अग्रहण, पौष, माघ और फल्गुन। यह आपके जो है बारह माह होते हैं। बाईस मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को यह अपनाया गया था। क्या? राष्ट्रीय पंचांग। अब आइए देखते हैं राष्ट्रीय मुद्रा चिन्ह। तो राष्ट्रीय मुद्रा चिन्ह जो है आपका ये वाला है। इसको जो है डी उदय कुमार ने यह चिन्ह दिया था। किसने दिया था? डी उदय कुमार। तो रा जो है वह देवनागरी लिपि है, लिपि है और आर जो है वह अंग्रेजी का है। तो यह दोनों मिलाकर के चिन्ह बनाया गया है, यानी देवनागरी लिपि और अंग्रेजी का आर दोनों मिलाकर के बनाया गया। किसके द्वारा बनाया गया है? तो डी उदय कुमार ने यह चिन्ह दिया है। अब आइए देखते हैं भारत के पड़ोसी देश। भारत के पड़ोसी देश देखिए, देखते हैं। भारत की सीमा को स्पर्श करने वाले देश हैं। तो भारत की सीमा को स्पर्श करने वाले कुल सात देश हैं। कितने? सात देश हैं। कौन-कौन से देश हैं? बांग्लादेश है, चीन है, पाकिस्तान है, नेपाल है, म्यांमार है, भूटान है और अफगानिस्तान है। तो इसमें जो सर्वाधिक सीमा बनाता है वह बांग्लादेश है, जो चार हज़ार छियानवे पॉइंट सात किलोमीटर सर्वाधिक सीमा बनाता है और सबसे कम सीमा जो बनाता है वह एक सौ छह किलोमीटर सबसे कम सीमा बनाता है अफगानिस्तान।
अब आइए देखते हैं इसको पाकिस्तान को। पाकिस्तान की जो राजधानी है वह इस्लामाबाद है। आज़ाद कब हुआ था? तो यह 14 अगस्त 1947 को आज़ाद हुआ था। संसद का नाम नेशनल असेंबली मजलिस शूरा है। राष्ट्रीय पशु यहाँ का मारखोर है। राष्ट्रीय वृक्ष सेंडुरस देवदार है। राष्ट्रीय पक्षी चकोर है। राष्ट्रीय पुष्प जैस्मीन है। राष्ट्रीय भाषा उर्दू है। यह सारी जो है पाकिस्तान की चीज़ें हैं। राष्ट्रीय फल आम है यहाँ का। राष्ट्रीय खेल मैदानी हॉकी है। सबसे ऊंची पर्वत चोटी केटू गॉडविन ऑस्टिन कहाँ पर है? तो यहीं पर है। सबसे लंबी नदी सिंधु नदी है। पाकिस्तान में आठ प्रांत है। कितने प्रांत है? आठ प्रांत है। सबसे बड़ा शहर कौन सा है? सबसे बड़ा शहर कराची है। पाकिस्तान का संविधान 14 अगस्त 1973 को लागू हुआ था। पाकिस्तान के राष्ट्रीय गान का नाम कौमी तराना है, जो कि हफीज जलंधारी ने लिखा है। किसने लिखा है? हाफिज जलंधारी ने लिखा है। पाकिस्तान का पहला राष्ट्रपति इस्कंदर मिर्जा है। पहला प्रधानमंत्री वहाँ का लियाकत अली खान है। पाकिस्तान का नाम चौधरी रहमत अली ने 1940 में दिया था। तो पाकिस्तान का नाम किसने दिया था? चौधरी रहमत अली ने दिया था। अब आइए देखते हैं अफगानिस्तान। अफगानिस्तान की राजधानी कौन सी है? तो अफगानिस्तान की राजधानी काबुल है। यहाँ की संसद का नाम सोरा है। आज़ाद जो है यह यूके के स्वतंत्रता 1919 में मिली थी। राष्ट्रीय पशु स्नो लियोपार्ड है और राष्ट्रीय वृक्ष अफगान पाइन, राष्ट्रीय पक्षी गोल्डन ईगल, राष्ट्रीय पुष्प जो है ट्यूलिप और राष्ट्रीय खेल यहाँ का बुजकासी है और सबसे ऊंची पर्वत चोटी नोइफ है। सबसे लंबी नदी हीरमंद हेलमंद है और राष्ट्रीय फल आड़ू, राष्ट्रीय भाषा पश्तो और फारसी है। अफगानिस्तान में चौंतीस प्रांत हैं। कितने प्रांत हैं? चौंतीस प्रांत हैं। जैसे भारत में 28 राज्य हैं वैसे ही वहाँ पर प्रांत बोले जाते हैं, इसलिए वहाँ पर कितने प्रांत हैं? अफगानिस्तान में चौंतीस प्रांत हैं। अब आइए देखते हैं चीन से संबंधित। तो चीन की राजधानी कहाँ है? तो चीन की राजधानी जो है वह बीजिंग में है। यह जो है एक अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास में आज़ाद हुआ था। यहाँ की संसद का नाम नेशनल पीपुल्स कांग्रेस है। राष्ट्रीय पशु पांडा है। राष्ट्रीय वृक्ष गिंगको है। राष्ट्रीय पक्षी क्रेन है।
राष्ट्रीय पुष्प पियालो है, पियोली। राष्ट्रीय भाषा मंदारिन है। चीन की राष्ट्रीय भाषा कौन सी है? मंदारिन है। तो मंदारिन जो है वह विश्व की सबसे ज़्यादा बोली जाने वाले भाषा है। राष्ट्रीय फल जो है वह कीवी है। राष्ट्रीय खेल टेबल टेनिस है। कहाँ की? चीन की राष्ट्रीय खेल कौन सा है? टेबल टेनिस है। सबसे ऊंची पर्वत चोटी यहाँ की माउंट कोमोलंगमा है। राष्ट्रीय नदी यांगसी है जो कि एशिया की सबसे लंबी नदी है। चीन में कितने प्रांत हैं? तो चीन में भी चौंतीस प्रांत हैं, यानी अफगानिस्तान में भी चौंतीस प्रांत हैं और चीन में भी चौंतीस प्रांत हैं। दुनिया की सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा मंदारिन है, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया है। अब आइए देखते हैं म्यांमार। म्यांमार देश के बारे में आइए जानते हैं। म्यांमार में चौदह प्रांत हैं। कितने प्रांत हैं? चौदह प्रांत हैं। यह आज़ाद जो है चार जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को आज़ाद हुआ था। राष्ट्रीय पशु जो है इंडो चाइना टाइगर है। राष्ट्रीय भाषा वर्मी, राष्ट्रीय खेल चिन लोन, संसद का नाम जो है असेंबली ऑफ ग्लुयन यानी पायदांगसु हुलटाल है। राष्ट्रीय पक्षी यहाँ का पीकाउल पी हैट है और राष्ट्रीय पुष्प पीडोफ है। सबसे लंबी नदी ईरावती और पर्वत चोटी यहाँ की खकालो राजी है। अब देखते हैं बांग्लादेश। बांग्लादेश की राजधानी ढाका है। यह जो है 26 मार्च उन्नीस सौ इकहत्तर को आज़ाद हुआ। मुक्ति दिवस यहाँ पर 16 दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को मनाया जाता है। यहाँ की संसद का नाम जातीय संसद है। राष्ट्रीय पशु बंगाल टाइगर, राष्ट्रीय खेल कबड्डी, राष्ट्रीय फल कटहल, राष्ट्रीय नदी सुरमा, पर्वत चोटी साका हैंड होंग है। राष्ट्रीय वृक्ष यहाँ का आम है और राष्ट्रीय पुष्प वाटर लिली है। प्रांत आठ हैं और राष्ट्रीय भाषा बंगाली है। उन्नीस सौ छप्पन में ऑफिशियल लैंग्वेज का दर्जा इसे मिला हुआ है। तो यह रहे आपके बांग्लादेश के बारे में। अब आइए ने, नेपाल के बारे में देखते हैं। नेपाल की राजधानी जो है वह काठमांडू है। राष्ट्र राष्ट्रीय पशु जो है नेपाल का कौन सा है? तो राष्ट्रीय पशु नेपाल का गाय है। राष्ट्रीय वृक्ष पीपल है। राष्ट्रीय भाषा नेपाली है। नेपाली में सात प्रांत हैं। कितने प्रांत हैं नेपाल में? सात प्रांत हैं। पर्वत चोटी सबसे ऊंची जो है वह माउंट एवरेस्ट है। तो माउंट एवरेस्ट कहाँ की चोटी है? नेपाल की ही है। राष्ट्रीय नदी कर्ली है।
राष्ट्रीय खेल वॉलीबॉल है जो कि 2017 से है। 2015 में संविधान लागू हुआ जो कि दुनिया का नवीनतम राष्ट्रीय सॉरी दुनिया का नवीनतम संविधान है। यहाँ पर कब संविधान लागू हुआ? 2015 में लागू हुआ, जो कि दुनिया का सबसे नवीनतम संविधान है। संसद का नाम राष्ट्रीय पंचायत है। कहाँ पर? नेपाल में। अब आइए देखते हैं भूटान से संबंधित राजधानी इसकी कौन सी है? तो भूटान की राजधानी थिम्पू है। राष्ट्रीय मुद्रा यहाँ की नेगुलट्रम है। संसद का नाम त्योसंगंडू है। राष्ट्रीय पशु टोफिन है। राष्ट्रीय वृक्ष साइप्रस है। राष्ट्रीय पुष्प जो है ब्लू पॉम्पी है। राष्ट्रीय भाषा यहाँ की दखोंजा है और राष्ट्रीय खेल तीरंदाजी। राष्ट्रीय पक्षी रोबिन। पर्वत चोटी जो है कुल कंगरी है। राष्ट्रीय नदी मानस। भूटान में 20 राज्य हैं। कितने राज्य हैं यहाँ पर? 20 राज्य हैं। अब आइए देखते हैं श्रीलंका के बारे में। राजधानी यहाँ की, श्रीलंका की राजधानी श्री जयवर्धनपुरे कोटे है। श्रीलंका की राजधानी कहाँ है? श्री जयवर्धनपुरे कोटे है। आज़ाद जो है यह 4 जनवरी 1948 को हुआ। श्रीलंका में 9 प्रांत हैं। राष्ट्रीय भाषा यहाँ की सिंहली तमिल है। राष्ट्रीय पशु हाथी। राष्ट्रीय खेल वॉलीबॉल। पर्वत चोटी पिडरू तलगला है। राष्ट्रीय नदी महावेली गंगा। राष्ट्रीय वृक्ष सीलोन आयरन वुड है। राष्ट्रीय पक्षी जंगल फाउल। राष्ट्रीय फल कटहल। अब आइए देखते हैं भारत के प्रमुख त्यौहार व मेले। भारत में कौन-कौन से त्यौहार और मेले हैं, आइए इसको विस्तृत रूप से देखते हैं। कौन सा राज्य है यह जो है और मेला? तो उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में कौन-कौन सा मेला लगता है? कुंभ मेला, नौचंदी मेला, खिचड़ी, बटेसर, फस मेला, गुग्गुल, लठमार होली। तो यह सारे आपके उत्तर प्रदेश के मेले हैं। तो ऐसे ही क्वेश्चन देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे वीडियो डालते ही आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए, thank you. जय हिंद, जय भारत।